नमस्कार दोस्तों, आपका ब्लैक क्लोवर की जादुई दुनिया में स्वागत है। अभी तक टोटल पांच मैच हो चुके हैं राउंड वन के। अब बारी है सिक्स्थ मैच की। क्लाउस की टीम में एक सीनियर magic knight होती है, ये पुली एंजल। एंड सामने वाली टीम में भी एक सीनियर magic knight होता है सिल्वर ईगल का, जो विंड मेज है। मैच स्टार्ट होते ही ताबड़तोड़ फाइटिंग होने लगती है। क्लाउस पे एक बंदा वाटर मैजिक से हमला करता है और क्लाउस उससे बच रहा होता है। क्लाउस एक दीवार बना लेता है स्टील की उससे बचने के लिए सामने वाले बंदे से, पर वो सामने वाला बंदा साइड से आके हमला करता है, पर लक उसको बिजली का झटका देता है और सीधा ही अपने बिजली के झटकों से उनके क्रिस्टल पे हमला कर देता है। सब लोग ये देखकर दंग रह जाते हैं कि लक एक जूनियर magic knight है, पर उसके अंदर ताकत एक सीनियर magic knight वाला है। उसके बाद मैग्ना क्लैरिफाई करता है कि कुछ महीनों से लक एंड मैग्ना दोनों ही काफी मुश्किल भरे मिशन का सामना कर रहे थे। उन मिशन ने उनको स्ट्रॉन्ग बनाया। ये फाइट तो उनके लिए कुछ भी नहीं है। ये बात तो मानना पड़ेगा कि magic knight ranking black bull के मेंबर्स के लिए काम नहीं करती, मतलब कि ब्लैक बुल के मेंबर को जज नहीं कर सकती, क्योंकि ब्लैक बुल के सभी मेंबर्स ने काफी चैलेंजिंग भरे मिशन को कंप्लीट किया है और काफी ताकतवर दुश्मनों से लड़े हैं, इसलिए उनका एक्सपीरियंस एंड डिटर्मिनेशन कमाल का है। क्लाउज सोचता है कि मुझे पता था कि लक पहले ही इंटरमीडिएट लेवल का magic knight है, ऑल्दो उसका रैंकिंग जूनियर लेवल का है, पर अब वो और ज्यादा ताकतवर हो गया है एंड अब वो सीनियर लेवल जितना स्ट्रॉन्ग है। पर क्लाउज ने भी बहुत मेहनत की है। आस्था से इंस्पायर होकर उसने भी काफी हार्ड वर्किंग ट्रेनिंग की है। एक बंदा क्लाउज पे हमला करता है। क्लाउज कहता है कि भले ही हार्ड वर्क मेरा साथ ना दे, पर मैं अपने हार्ड वर्क को धोखा नहीं दूंगा। कहने का मतलब है कि वो अपने हार्ड वर्क को बर्बाद नहीं करेगा, वो अपने हमले से दुश्मन को ढेर कर देता है। आस्था एंड मिमोसा दोनों ही चीयर्स कर रहे होते हैं क्लाउस के लिए। लक कहता है वो तो कमाल का स्पेल था, मैच के बाद क्या तुम मेरे से थोड़ा हाथापाई करोगे? क्लाउस कहता है बचकानी बातें ना करो और मैच पर फोकस करो। अभी लक के पास क्रिस्टल होता है, बाद में वो अपने पीछे रख देता है। रोब विटेस जो कि एक सीनियर magic knight है, वो अपने क्रिस्टल के सामने आ जाता है। लक और क्लाउस के सामने तीनों दुश्मन होते हैं। क्लाउस कहता है चलो तीनों एक साथ मिलकर उनका क्रिस्टल तोड़ दें, पर पुली एंजल भी खुद एक सीनियर magic knight है और वो अपना थोड़ा दिमाग लगाती है और क्रिस्टल को खुद पकड़कर संभालती है एंड अपने विंग्स मैजिक से दुश्मन पर हमला करती है। सब लोग पुली एंजल के हमले के चपेट में आ जाते हैं। तभी क्लाउज एंड पुली एंजल कहती हैं लक को कि उनका क्रिस्टल तोड़ दो। लक आगे बढ़ता है उनके क्रिस्टल को तोड़ने के लिए, बट रोब विटेस क्रिस्टल के सामने आ जाता है और कहता है हमारी ताकत का जो डिफरेंस होगा वो बताएगा कि कौन जीतेगा। लक साइको मोड में आ जाता है और फुल स्पीड में आगे बढ़ता है। वो इतनी तेज स्पीड में आगे बढ़ता है कि रोब विटेस को मौका नहीं मिलता और लक सीधा उस पर अटैक कर कर उसको ढेर कर देता है। उसको ढेर करने के साथ साथ वो उनका क्रिस्टल भी तोड़ देता है एक ही साथ में और वो जीत जाते हैं। वेनेसा एंड फिनरल उनकी जीतने की खुशी में इस तरह से ताली देकर हाथ मिलाते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा।
गोर्डन भी यही करने का सोचता है, पर उसके साथ घोच खड़ा होता है, जो अपनी बहन की फोटो देखने में बिजी होता है। इन तीनों की जोड़ी अब अच्छे से जमने लगती है। किसकी? Klaus, Luck and Pulley Angel. Rill and Luck एक दूसरे को देखकर कहते हैं, जब अगले राउंड में उनका मैच होगा एक दूसरे के आमने सामने होंगे वो दोनों। अब फर्स्ट राउंड का एट्थ मैच होता है, team O versus team P. अब है यूनो की टीम का मैच। यूनो की टीम में नोएल होती है एंड एक senior magic knight green mantis का। एन रिनगार्ड कहता है, अगर हम तीनों अच्छे से खेले ना तो मुझे पता है कि हम लोग कर लेंगे। वो काफ़ी ओल्ड होता है और जिस तरह से बूढ़े लोगों के हाथ कप कपाते हैं ना, उसके भी कांप रहे होते हैं। नोएल यूनो के साथ खड़ी होती है और कहती है, तुम्हें क्या लगता है ये बंदा ठीक है, क्या इसका पार्टिसिपेट करना ठीक है? एंड यूनो को बोलती है, हाँ तुम तो आस्था के साथ पले बड़े हो ना, तो बेहतर यही होगा कि तुम उस इडियट की तरह एक्ट ना करो। यूनो कहता है, सेम गोज फॉर यू, तुम तो खुद का मैजिक अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पाती हो, क्या तुम प्रॉपरली फाइट भी कर पाओगी? यूनो गड़े मुर्दे उखाड़ता है। वो वोल्केनो साइट वाली बात करने लगता है जब नोएल को परेशानी हो रही थी मैजिक यूज करने में एंड माना स्किन को मेंटेन करने में at the same time. Noel कहती है, तुमको एक रॉयल्टी से बात नहीं करने आती। आस्था जैसे कॉमनर किसान का दोस्त इस टेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहा है, ये तो एक स्टूपिडिटी है ना। यूनो कहता है, एक तो तुम वीक आर्गुमेंट कर रही हो, चाइल्डिश इमेच्योर बात कर रही हो, ऐसा कोई रूल नहीं है कि किसान इस टेस्ट में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। लगता है आस्था तुम्हारे ऊपर हावी हो रहा है, हावी हो रहा है मीन्स समथिंग समथिंग। नोएल शर्म के मारे लाल हो जाती है और यूनो को सुनाने लगती है, ये आस्था की बात कहाँ से आई, तुम क्या बकवास कर रहे हो? आस्था और मिमोसा कहने लगते हैं, शांत हो जाओ। आस्था कहता है, शांति से अच्छे से अपना मैच खेलो ना प्लीज। मिमोसा कहती है, शायद तुम्हारे को लेकर ही उनके बीच में आर्गुमेंट हो रहा है। नोएल आस्था में एक मुक्का मारती है, तुम्हारी चिंता किसको है? एक्चुअली में वो आस्था के बारे में सोच के लाल हो जाती है और फ्रस्ट्रेशन में उसको पेल देती है। एन रिनगार्ड जब नोएल को टच करके शांत होने को बोलता है, नोएल कहती है, क्या मैंने तुमको टच करने की परमिशन दी? फिर उधर सॉलिड आता है और कहता है, तुम काफी कॉन्फिडेंट लग रही हो, तुम्हारे पास टाइम है बातचीत करने का, आर्गुमेंट करने का। मैं तो शॉक्ड हूँ कि तुम जैसी फेलियर भी इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर रही है। हाल फिलहाल में ब्लैक बुल गलती से थोड़ा अच्छा परफॉर्म करने लगी है। क्या तुम ये तो नहीं मानने लग गई हो ना कि ये सब तुम्हारी वजह से है, तुम अच्छा परफॉर्म कर रही हो? तुम तो खुद का मैजिक कंट्रोल नहीं कर पाती हो, इसलिए तुम सिल्वर ईगल में भी सेलेक्ट नहीं हो पाई, जबकि तुम सिल्वर फैमिली की मेंबर हो। आस्था कहता है, ये अजीब सा हेयर कट वाला बंदा फिर से आ गया नोएल का मोरल डाउन करने। हमको एक छोटा सा फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें सोलिड किस तरह से नोएल को हमेशा परेशान करता था वो सब दिखाया गया है। और सेम चीज बार बार बोलता था कि वो फेलियर है, वो अपने मैजिक को कंट्रोल नहीं कर सकती ईटीसी। चार्मी का अलग ही चल रहा होता है, वो बैल को पकड़ने लगती है खाने के लिए। गॉर्डन बोलने लगता है, तुम कर सकती हो नोएल, तुम हमारे साथ फाइट करते हुए इतनी दूर तक आ गई हो। हम बायोलॉजिकली फैमिली तो नहीं है, पर हम प्रैक्टिकल एक फैमिली है। हम सब स्क्वाड मेंबर एक फैमिली है। हमको पता है कि तुम तुम्हारे भाई से अच्छा कर सकती हो।
हमको तो पता ही है कि गोर्डन इतने धीरे बोलता है कि किसी को सुनाई भी नहीं देता। वेनेसा कहती है, क्या किसी को पता है ये गोर्डन अपने आप में क्या बड़बड़ा रहा है? फीनरल कहता है, मुझे तो लगता है कि ये किसी तरह का काला जादू का मंत्र पड़ रहा है सोलिड पर, क्योंकि वो नोएल को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा है। गोल्डन डाउन का एक बंदा सोलिड को आके कहता है, हमारी बाजी है, चलो अब। सोलिड नोएल को वहां से ये बोल के चले जाता है कि तैयार रहना, मर मत जाना इस मैच के दौरान। एंड वो गोल्डन डाउन का मेंबर एलेक्डोरा यूनो को घूर के देख कर जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगले एपिसोड में हम लोग इनका धमाकेदार मैच देखेंगे। मैं हर एक मैच के ऊपर सेपरेट वीडियो बना रहा हूँ ताकि अच्छे से एक्सप्लेन भी कर दूं और कॉपीराइट आने का चांसेस भी थोड़ा कम हो जाए, जिससे आप सभी लोगों को सारे एपिसोड की एक्सप्लेनेशन मिल जाए। अगर मेरी एक्सप्लेनेशन वीडियोस आपको पसंद आ रही हो तो like this video and share this video and subscribe to my another anime channel abhi_explain। मेरे दूसरे चैनल पर abhi_explain पर आपको कई सारी एनिमे से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगी और आप हमारे साथ एनिमे से रिलेटेड डिस्कशन या चिट चैट करने के लिए हमको ज्वाइन कर सकते हैं Instagram एंड Telegram पर। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। जय हिंद।